हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आज विहान की स्कूल की छुट्टी थी तो आज मैं काफ़ी लेट उठी हूँ। वैसे नॉर्मली मैं साढ़े छः बजे सुबह उठ जाती हूँ क्योंकि विहान को आठ बजे तक मुझे स्कूल भेजना होता है तो टिफ़िन तैयार करना होता है। तो आज जब पता होता है ना कि आज विहान का स्कूल नहीं है तो अपने आप आराम से तसल्ली से एक घंटा लेट उठती हूँ। बट विहान उसी टाइम उठ जाता है जिस टाइम रोज़ डेली मैं उठाती हूँ विहान को। तो मैं सोचती हूँ कि आज विहान आराम से लेट तक सोता रहेगा, मैं अपना घर के काम निपटा लूँगी इतने, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो यहाँ पे ये कल शाम का टाइम था और मैं एक्चुअली क्या था ना कि विहान ना बाहर घूमने की ज़िद कर रहा था, बाहर सड़क पे खेलने की, और मैं ऐसे ना अंदर तो का तो काम कर नहीं सकती थी घर का, क्योंकि मुझे बीच बीच में विहान पे नज़र रखनी थी। मैं अभी बच्चे को ना अकेला कभी भी नहीं छोड़ती हूँ सड़क पे। अगर सड़क पे मतलब बैठा भी है ना विहान, जैसे कुछ प्ले कर रहा है, तो मैं मैं यही गेट पे खड़ी रहती हूँ। तो मैं कहा ये टाइम ख़राब करने से बढ़िया है, मैं थोड़ा बहुत हल्का फुल्का यहाँ पे ना झाड़ू भी लगा लेती हूँ, मेरा काम थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो जब से मैं यहाँ आई थी ना, तब से यहाँ अभी आई थी एक दो दिन पहले, तब से झाड़ू भी नहीं लगा। तो मैं यहाँ पाइप मतलब मैं कुछ कुछ चीज़ें ना मैं हर महीने ख़रीदती रहती हूँ ज़रूरत की, जो एकदम से नहीं ख़रीदती हूँ, क्योंकि एकदम से तो कोई भी नहीं ख़रीद सकता है धीरे धीरे ख़रीदनी पड़ती है। जैसे ये पाइप मैंने, मेरे को ज़रूरत थी काफ़ी टाइम से ये पाइप की, तो मैंने पाइप ख़रीद ली थी। उसके अलावा भी आपको पता है मैंने एक गद्दा ख़रीद लिया था। ऐसे मेरे को पता होता है, मैं लिस्ट बना के रखती हूँ पूरे महीने की, मुझे अगले महीने क्या ज़रूरत है। अब मेरे पास झाड़ू नहीं है, मुझे प्लास्टिक वाले झाड़ू की ज़रूरत है, ये दूसरा है झाड़ू बूर वाला। मुझे प्लास्टिक का ही झाड़ू पसंद आता है क्योंकि ना वो जल्दी ख़राब नहीं होता, वो बहुत लंबा चलता है, एक बार ख़रीद लो, थोड़ा सा महंगा ज़रूर आता है। ये बूर वाला झाड़ू इतना चलता नहीं है, तो महीने डेढ़ महीने में ना इसका सारा ये ख़राब हो जाता है आगे से, तो इसीलिए ना मेरे को वो पसंद है, तो मुझे वो भी लेकर आना है। इसके अलावा मेरी रसोई में आप लोगों के कमेंट आते हैं कि आलू प्याज आपने स्लैब पे रख रखे हैं, तो मेरे पास कुछ है नहीं रखने के लिए। ये स्टैंड होता है ना जिसमें सब्जियां आलू प्याज वगैरह रख लेते हैं, लहसुन, तो वो स्टैंड मुझे ख़रीद के लाना है। अब फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट पे चेक किया था तो हज़ार एक रुपये तक का आ रहा था, तो एक बार मार्केट में भी चेक करूँगी स्टील का कितने रुपए तक का आता है। अच्छा अच्छा सा वो लेना है मुझे। तो ऐसे ऐसे छोटी छोटी लिस्ट होती है सामान की जो ना मैं पहले ही एडवांस में बना के रखती हूँ। अभी मुझे पता था कि मेरा थोड़ा सा ट्रैवलिंग का कुछ बनेगा आगे, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा एक आधा बैग भी मंगवाए थे खुद के लिए, क्योंकि मुझे पता है कहीं भी जाना हो मेरे पास घर के लिए सच में एक भी बैग नहीं था ढंग का। होता है ना कहीं भी आप जाओ तो वही गंदे गंदे से बैग लेके जाते हो, फिर घर के बने हुए, वो भी बहुत पुराने पुराने से जो आधे ख़राब हो चुके हैं। तो ये देखो मैंने अंदर के एरिए में तो झाड़ू लगा दिया था और मेरे पौधों को ना मैंने जिस दिन आई थी उस दिन पानी दिया था, उसके बाद दो दिन हो गए पानी नहीं लगा पौधों में। अदरवाइज़ मैं डेली पानी देती थी। क्यों नहीं लगा इसका कारण बताती हूँ। एक्चुअली क्या हुआ कि आज कल सुबह हमारी टंकी खाली हो गई पानी की, और उस टाइम मोटर से पानी भरने का टाइम चला गया, पानी चला गया था। फिर शाम को जब पानी आता है उस टाइम लाइट चली गई, तो लाइट हो तभी मोटर चलती है, तो इस वजह से कल पूरा दिन ना पानी था ही नहीं बिल्कुल भी हमारे, खाली था बिल्कुल। एक दो बाल्टी भर भर रखी थी बस पानी की, उसी में काम चलाया। रात को भी नहीं था पानी, बस थोड़ा बहुत आरओ में था पानी, बस जितना पानी पीने लायक पानी था बस घर में। तो इसीलिए कल मैं पौधों में पानी नहीं दे पाई, मैं कहा टंकी भरूंगी, कल सुबह सुबह मोटर चला दूँगी। तो पानी की दिक्कत हमारे यहाँ पे नहीं होती क्योंकि दो टाइम पानी आता है, बट दिक्कत यहाँ होती है कि एक एक टाइम अगर आप पानी भरना भूल जाओ और दूसरे टाइम लाइट चली जाए तो दिक्कत आ जाती है, क्योंकि जितना पानी टंकी का होता है ना वो चौबीस घंटे यूज़ में आता है, उसके बाद तो भरना ही पड़ता है। और बाहर पानी देखोगे आप, मैं स्टोर कभी भी नहीं करती हूँ, जैसे कई लोग कर लेते हैं, चार चार पाँच पाँच बाल्टी भर के बाहर रख लेते हैं, क्योंकि मुझे पसंद नहीं। और इधर मेरे को कुछ ना कुछ लगवाऊँगी मैं, क्योंकि यहाँ करंट की तारें हैं। और आज ना विहान खेलता खेलता इसी साइड जा रहा था, मैंने उसको रोका तो मेरे को बोलता मुझे क्यों डांट रही है मम्मी यहाँ जाने से, मतलब सीधा ऐसे पूछा। तो वही है ना, कल को बच्चे के मन में आ जाए कि इधर मम्मी नहीं भेजती तो इधर ही जाऊँगा। तो मुझे ना थोड़ा सा बॉर्डर या तो मैं कुछ ना कुछ बनवा देखूँगी मैं क्या करूँ। इस साइड मुझे जब ता, तारे हैं ना करंट की, उस साइड मुझे थोड़ा सा इस तरीके का बॉर्डर बनाना है कि बच्चा जा ना सके उस साइड। तो विहान खेल रहा था तो मैंने कहा चलो अभी कोई और काम तो हो नहीं सकता, तो मम्मी के घर के भी बाहर का एरिया मैं साफ़ कर देती हूँ। ये सोफ़ा ना ठीक था, मैं बताऊँ इसकी टांग कैसे टूटी है सोफ़े की। मम्मी ने इसको सोफ़े को भी बाहर खिसकाया और बाहर लेके जाने लगी ना, तो खिसकाने खिसकाने में इसकी टांग टूट गई। देखो ये जुड़वानी पड़ेगी, एक साइड से थोड़ा अजीब सा लग रहा है। और ये देखो ये एरिया कितना अच्छा लगता है। वैसे ये घर बहुत सुंदर था, बट इसकी थोड़ी मेंटेनेंस नहीं हो पाई, रख रखाव कम हुआ है घर का। और यहाँ पे ना ये जो भी कबाड़ पड़ा है ना, मैं इसको उठा के ना फेंक देती हूँ। मैंने कहा अंदर की सफाई तो होती रहेगी, करनी ही है, थोड़ा सा बाहर का एरिया साफ़ कर देती हूँ। ये देखो ये नारियल कितने टाइम से यहाँ पड़ा है, ख़राब नारियल है। और भी काफ़ी कूड़ा यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा था छुटपुट, मैंने कहा इसको मैं फेंकूँगी। और विहान को मैं यहाँ बोल रही थी विहान ज़्यादा दूर मत जाओ। और कल मेरी मम्मी का फ़ोन भी आया था, मम्मी बोलती तू मेरा सारा सामान ऐसे मत फेंक दियो, क्योंकि मेरी आदत है, मैं जैसे कोका होता है, कोई भी चीज़ होती है, पैसे होते हैं, वो मैं ना ऐसे ही किसी भी चुन्नी में बांध देती हूँ या किसी लीर होती है कपड़े में बांध के ऐसे ही रख देती हूँ। कल को तू सोचेगी कबाड़ है और मेरी कोई कीमती चीज़ चली जाएगी, इसीलिए सफाई कर भी रही है ना तो कोई भी सामान मेरा बाहर मत फेंकियो। तो मैं पता है क्या करूँगी, मैं एक एक चीज़ जो भी फेंकूँगी भी ना तो वो चेक करके फेंकूँगी, जो कबाड़ होगा सिर्फ वो ही फेंकूँगी, ऐसे मैं क्यों। और अगर जैसे मान लो मम्मी की लीरें पड़ी थी है ना, कल देखा था, तो मैं वो फेंकूँगी नहीं है ना, बस इकट्ठी करके कोने में थोड़ा सा साफ़ करके रख दूँगी। तो ये देखो विहान ये साइकिल चला रहा था, तो इसको इस साइड अंदर की तरफ ये देखो आप, बोलता मैं अंदर चलाऊँगा इधर साइकिल, मैंने कहा आ जा <laughs> तू। तो ये जो कबाड़ है यहाँ से कम से कम बाहर का एरिया तो मैं थोड़ा सा साफ़ कर दूँ, क्योंकि मेन तो देखो आपको भी पता है जो आने जाने वाले लोग हैं उनको अंदर का क्या दिखता है कि अंदर घर कैसा है, मेन तो बाहर का एरिया ही दिखता है। हाँ वीडियो में आप लोगों को दिख जाता है, लेकिन फिर भी ये एरिया मैं बाहर का थोड़ा सा साफ़ कर दूँ, क्योंकि यहाँ पे भी काफ़ी टाइम से झाड़ू नहीं लगी है।
और ये देखो, और ये जगह जो आपको साइड में जो दिख रही है ना, ये जो छोटी सी ईंटों की ये छोटी सी दीवार है, इसको बहुत टाइम हो चुका है। कई बार सोचती हूँ कि पेंट करवाऊँगी, वाइट कलर का पेंट बहुत सुंदर लगेगा इस पर तो अभी ये ऐसे ही ना सीमेंटेड है बस, बट पता नहीं क्यों टाइम ही नहीं लगता। कुछ चीज़ें ऐसी है जो ऐसी की ऐसी ही रह जाती है। उस टाइम के टाइम करवा लो तो करवा लो, बाद में नहीं करवाई जाती। जब भैया लोग लगे हुए थे ना, काम कर रहे थे, उस टाइम अगर मैं यहाँ पे पेंट करवा लेती तो काम हो जाता। और ये देखो साइड में कुछ चीज़ें हम ऐसी ले आते हैं जो बाद में काम ही नहीं आती। जैसे मटका मैं लेकर आई थी बड़े चाव से, क्योंकि मैं फ्रिज का पानी नहीं पीती, मुझे था ठंडा ठंडा पानी मिला करेगा, मटके का पिया करेंगे। तो यहाँ पे देखो ये मटका ऐसे ही मम्मी ने ना पानी भरने के काम में लगा रखा है, पीने के लिए यूज़ नहीं कर रहे मटका, बस पानी स्टोरेज के लिए यूज़ हो रहा है ये मटका। अदरवाइज़ ये मटका सही है, टूटा हुआ नहीं है, ठीक मटका एकदम बाहर रख पड़ा है, इसका ढक्कन भी है। तो ये देखो कितना सामान फालतू का यहाँ पे रखा हुआ था, जो कि यहाँ से निकालना बहुत ज़रूरी है। सारा सामान निकालूंगी ना कबाड़। अब ये चप्पल मैंने साइड में आपको दिख रही होगी मेरे पड़ी है, ये मैंने फेंकी नहीं, मैंने कहा एक बार देख लेती हूँ, अगर इसके साथ की चप्पल मिल गई तो तो ठीक है, अगर नहीं मिली तो मैं फेंक दूँगी। एक चप्पल का तो क्या, क्योंकि मम्मी कह रही थी चप्पल गुम हो गई थी, ऐसा कुछ बोल रहे थे। तो ये देखो ये जगह, ये वैसे ना अगर यहाँ पे थोड़ा सा ना छप्पर सा बना हो ना, अगर कुछ भी ऐसे है ना बैठने का थोड़ा सा, तो ये सोफ़ा यहीं पड़ा रहे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, यहाँ बाहर बैठने का अरेंजमेंट बन जाए। बट बारिश का दिक्कत रहती है, इसीलिए सोफ़ा कुछ प्लास्टिक का हो ना वो तो रखा जाए। हाँ वैसे देखो कोई प्लास्टिक का जैसे कुर्सियाँ रख सकते हैं यहाँ, है ना, कुर्सियाँ या कुछ इस तरीके का बाहर बैठने का अरेंजमेंट हो सकता है। तो ये देखो ये सारा कूड़ा निकला है और विहान देखो ज़्यादा दूर नहीं जाता, मैं उसको बोल देती हूँ कि ज़्यादा दूर नहीं जाना, यहीं चला ले बस साइकिल। मेरी बात तो मानता है, अब अब मानने लग गया, पहले भाग जाता था, लेकिन अब जैसे स्कूल भी जाने लगा है तो वैसे भी बेचारा थक जाता है, टाइम से रात को सो जाता है। क्योंकि पहले क्या था ना विहान का बारह एक एक बजा देता था सोने में, अब तो दस बजे तक विहान सो ही जाता है हर हालत में, क्योंकि देखो थक जाएगा बच्चा तो उसको नींद भी आई जाएगी। हाँ बेटा ये पड़ी बोतल उठा ले, देखो बोतल रखी है ना पीली वाली, उसमें से पी लो पानी। तो ये देखो विहान फिर से इसी साइड आने लग रहा था। और आपके कमेंट्स मैंने कल की वीडियो में पढ़े थे। हाँ मैं मानती हूँ घर की हालत बहुत ख़राब है, बट करेंगे ना घर साफ़ तो हो जाएगा धीरे धीरे। मैं थोड़ा थोड़ा टाइम रोज़ लगाया करूँगी। तो वो चूहे भी देखे थे आपने कितने निकले हैं। अभी तो मैंने थोड़ी सी सफा सफाई तो शुरू ही नहीं करी, बस अभी बाहर बाहर का एरिया थोड़ा सा मैंने क्लीन किया है। और ये कूड़ा मैं यहाँ पे कूड़ेदान में फेंक देती हूँ। और ये एरिया देखो कितना अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ पे खुला एरिया है ना, तो यहाँ ठंडी हवा हमेशा चलती रहती है, बहुत ठंड। सर्दियों में इस एरिया, हमारे एरिया में बहुत ठंड हो जाती है, और गर्मियों में भी मौसम इतना ज़्यादा गर्म नहीं रहता, ठंडा ही रहता है, क्योंकि यहाँ पे पेड़ पौधे बहुत हैं, हरियाली बहुत है। तो घर से बाहर बैठ जाओ आराम से कुर्सी लगा के, इतनी ठंडी हवा शाम को चल रही होती है ना यहाँ पर।
ये विहान की ड्राइंग बुक है। इसमें ना अल्फ़ाबेट्स हैं, इनमें कलर्स भरना है।
चलाओ।
देखिए क्या बन गया।
हाँ चलाओ चलाओ और चलाओ।
देख
वेरी गुड और चलाओ।
देखिए
वेरी गुड और चलाओ, करो करो।
देखिए क्या बन गया।
कितना सुंदर है। वन बनाओ, वो स्लैंटिंग लाइन बनाओ।
ये भी नहीं
स्लैंटिंग लाइन कैसे बनती है?
ऐसे बनती है।
और स्लीपिंग लाइन कैसे बनती है?
ये भी नहीं
हाँ स्लीपिंग लाइन बना के दिखाओ।
ऐसे बन गई थी वन
ऐसे स्लीपिंग लाइन बनाओ यहाँ पे, लिख हाँ स्लीपिंग लाइन बनाओ।
वन
वेरी गुड और स्लैंटिंग लाइन कैसे बनती है बेटा?
नहीं वन बनती है।
हाँ स्लैंटिंग लाइन ए बना के दिखाओ ए हाँ बनाओ।
ए
बनाओ।
ए
बनाओ ए बनाओ ए ए फॉर एप्पल बनाओ।
ए बंदर नहीं
बनाओ बनाओ। यहाँ बना लो फिर, यहाँ नज़दीक में बना लो, दूर है ना। ए फॉर एप्पल बनाओ। बेटा, बनाओ तो। ए फॉर एप्पल सी बना लो, चलो आसान सा शब्द देती हूँ आपको। सी बना के दिखाओ।
बना नहीं बन गई।
अच्छा नहीं बना दो आप। अच्छा अब टू बनाओ।
ये बने
<laughs> अच्छा स्लैंटिंग लाइन बनाओ।
ये भी नहीं
अब स्लीपिंग लाइन बनाओ।
ये भी नहीं नहीं
स्लैंटिंग लाइन बनती है ऐसे और और स्लीपिंग लाइन बनती है ऐसे, ठीक है? फ़र्क पता चल गया ना आपको?
हाँ
हाँ तो अभी स्लीपिंग लाइन बना के दिखाओ आप।
ये देखी भी नहीं निकल गया
हाँ स्लीपिंग लाइन। वेरी गुड अब स्लैंटिंग लाइन बनाओ।
ये
इधर बनाओ स्लैंटिंग लाइन इधर। स्लैंटिंग स्लैंटिंग वाली। कैसे बनती है स्लैंटिंग लाइन?
ऐसे
ये तो स्लीपिंग लाइन है बेटा।
ये भी नहीं
स्लीपिंग लाइन ऐसे बनती है, स्लैंटिंग कैसी बनती है?
ऐसे
वेरी गुड और वो वाली वन बनाओ वन। वेरी गुड चलो अब ड्राइंग कर लो। हाँ कर लो कलर्स भर लो। भरो, गोला बनाओ, जो बनाना है बनाओ। चलाओ पेन चलाओ। वेरी गुड करते रहो करते रहो। ध्यान ए बना के दिखाओ मुझे।
मुझे नहीं बनते
बनेगा बेटा, आपको कोशिश करो बेटा, ऐसे कैसे नहीं बनेगा? आप इससे बनाओ ना, आप गलत चीज़ से बना रहे हो। आपको ना पता है क्या चाहिए? रुको, मैं आपको देती हूँ। आप इससे बनाओ, इससे एकदम सही बनेगा। ए बना के दिखाओ। ए ए फॉर एप्पल बनाओ। लो बेटा, ये लो।
ये आप जाओ।
अच्छा मैं एक बार बना के दिखा देती हूँ, फिर आप बताना, ठीक है? ये होता है ना ए। हाँ अब आप बनाओ। ये लो, इस पेन से बनाओ आप। इससे नहीं बनाओ, इससे। ये लो, ये वाला उठाओ। हाँ ए बनाओ। ए ए।
अच्छा दोबारा बनाओ ए।
बनना नहीं चाहिए।
फिर से बनेगा, कोशिश करो। ये, ए बनाओ। ये ये <laughs> ये ऐसे, इसको ये वाली लाइन ऐसे नहीं हो रही ना। फिर से बनाओ ए।
ए
हाँ आप भी बनाओ ए। एक दो दिन में सीख जाएगा। ए, ये, इसको ये पता है, ऐसे ऐसे करके बीच में से लाइन खींचता है। इसको ना वो टेढ़ा बनाना नहीं आ रहा। ऐसे ऐसे दो, इसको पता है दो लाइनों के बीच में एक डंडा लगता है। इतना समझ आ गया इसको। बनाओ फिर से ए बी अच्छा ए बनाओ। बनाओ।
ए
हाँ। अब स्लीपिंग लाइन बनाओ।
नहीं ए फॉर एप्पल
अच्छा बनाओ ए फॉर एप्पल बनाओ।
ये क्या बोल दिया एप्पल
कोशिश करो बेटा, बनेगा क्यों नहीं बनेगा? बनाओ ए फॉर एप्पल हाँ यहाँ बनाओ।
दोनों एप्पल बैठ दो दोनों आते एप्पल सारे एप्पल डाल दो।
हाँ दोनों हाथ से। हाँ बनाओ। हाँ यहाँ बनाओ एप्पल यहाँ बनाओ।
सारे एप्पल डाल दो।
आप बनाओ। कैसे बनेगा एप्पल? ये एक लाइन खींची, उसके बाद दूसरी लाइन कैसे खींचोगे? खींचो खींचो, एक पेन ले लो ना बेटा, दोनों से लिखोगे आप। ए फॉर एप्पल बनाओ। ये क्या बना दिया बेटा? एप्पल बनाओ ना, मेरे को तो एप्पल देखना है। हाँ बनाओ बनाओ।
एप्पल डाल दिया।
बना दिया। अब स्लीपिंग लाइन बनाओ।
नहीं।
हम्म अच्छा स्लैंटिंग लाइन बनाओ।
नहीं।
हाँ स्लैंटिंग लाइन कैसे बनती है?
S
अच्छा टेढ़ी बनती है।
S
अब स्लीपिंग लाइन कैसे बनेगी?
S
sleeping line इधर बनाओ, इधर।
H H H
H बनाओगे? एच बनाओ, कैसे बनेगा एच?
S
बनाओ एच।
S S बन गया है।
हाँ। एच बन गया। वेरी गुड हाँ ए ए बनाओ।
अब ए बन गया ए ए ए नहीं बने।
बनाओ बनाओ। अच्छा ए बन गया। ए इसलिए नहीं बन रहा, पता है बेटा क्या कर रहे हो आप? ये जो पॉइंट है ना, इसको एक लाइन इधर लेनी है, एक इधर और ऐसे जोड़ना है। अब आप करो।
सारे दादू सारे।
हाँ आप बनाओ अब ए। बनाओ। गुड मॉर्निंग विहान।
ठीक है।
ये बाबू केक खा लो। अब इसको दवाई देनी है मुझे पंद्रह बीस मिनट में, इसे दो चार पीस केक के खा लेगा। रुक, मैं निकाल के देती हूँ, आपसे टूट जाएँगे। ये काम करती हूँ, मैं आपको प्लेट में निकाल के देती हूँ। नहीं बेटा, सारे केक नहीं खाने, जितने मम्मा देगी उतने ही खाने हैं आपको। मैं तोड़ के देती हूँ, ठीक है? ये लो
नहीं देना तोड़ के।
ये लो खाओ,
सारे दो और दो।
ये लो, काफ़ी है। बाकी दोपहर को खा लेना, इतने ख़त्म कर दो पहले, ठीक है? खा लो।
सुबह के अभी आठ बज के पंद्रह मिनट हो रखे हैं। आज हम माँ बेटा बहुत लेट उठे हैं और मैं नहा ली सुबह उठ के।
और ऊपर कर देना ऊपर।
क्या? ऊपर कर दूँ? देखो ये एंगल भी बता रहे हैं हमें कि कौन सा एंगल से अच्छा लगेगा, बनेगा, है ना बाबू? ऐसे बनेगा अच्छा।
अरे फ़ोन दे दो ना।
फ़ोन तो आपके हाथ में ही है, और क्या दूँ? हम्म?
और कुछ नहीं है।
कुछ नहीं चाहिए। स्कूल जाना है?
नहीं।
ट्यूशन जाना है?
नहीं।
तो कहाँ जाना है?
यहाँ नहीं आना।
कहीं भी नहीं जाना?
कभी नहीं।
घर रहना है?
करना
मैं आपसे इसको आप आप कह के बात किया करूँगी। आपके भी कमेंट्स सही कह रहे हो आप। मैं इसको तू तू करके बात कर रही हूँ, ये मुझे कॉपी करने लग गया है। इसको ये थोड़ी पता है, ये इज़्ज़त वगैरह का मतलब नहीं पता कि हाँ आप बोलना चाहिए, तू बोलना चाहिए, वो छोटा है ये। मैं इसको कहती हूँ ना, विहान तू खाना खा ले, तो ये भी मेरे को कहेगा, मम्मी तू खाना खा ले। तो मैं इसको कहूँगी ना, जब विहान आप खाना खा लो तो ये भी कहा करेगा बदले में, मम्मी आप खाना खा लो। विहान वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब करो चैनल को। और दोस्तों में और फ्रेंड्स में शेयर करो। बाय बाय बोल दो विहान। टाटा। चलिए जी, अपना ध्यान रखिए, नेक्स्ट ब्लॉग फिर कंटिन्यू करते हैं आप सबके साथ।
आप दे दो फ़ोन।
देखो, <laughs> कह रहा आप दे दो, फ़ोन हो गया, काम हो गया,
हाँ आप दे दो। दे देना फ़ोन।
दे दो। चलिए जी, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।